नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronak. चलिए दोस्तों, इससे शुरुआत करते हैं। आज की शुरुआत का जो शेयर है वह JP power JP power venture limited. JP power के बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो दोस्तों आज तारीख है नौ नवंबर और दिन के एक बज रहे हैं। ये सेकंड कॉल है आज के, और मुझे लगता है कि जेपी पावर के क्वार्टर क्वार्टर रिजल्ट के आने से पहले इसके जो मूवमेंट बन रहा है मेरे को इसमें साढ़े पाँच का लेवल फिर दिख रहा है। बाकी मैंने इससे पहले कॉल दिया था जेपी पावर के बारे में तीन वीक पहले, तो जब जब शेयर साढ़े पाँच के लेवल पर ट्रेड करता उससे गिरा हुआ है। वहाँ मैंने लॉन्ग टर्म के पर्पज़ से, इन्वेस्टमेंट के पर्पज़ से दिया था। तो और आपको जो मुझे लगता है कि लॉन्ग टर्म में हमें मल्टी बैगर बनेगा, डेफिनेटली बनेगा, क्योंकि शेयर के अंदर पोटेंशियल है, कंपनी का वर्किंग अच्छा है, काफ़ी अच्छा है। कंपनी कर्जे से धीरे धीरे मुफ्त कर्जे से बाहर आ रही है, धीरे हर दो क्वार्टर से कंपनी अच्छे रिटर्न दे रही है, अच्छा रेवेन्यू, अच्छा प्रॉफिट जनरेट कर रही है। तो जेपी पावर के बारे में आपको ज़्यादा बताने की जरूरत तो है नहीं, पिछली प्रीवियस वीडियो में आप जाके चेक कर सकते हो। उसके बारे में मैंने कंपनी का पूरा एनालाइज करके बताया, कंपनी क्या करती है, कैसे अर्निंग करती है, कंपनी क्या है, सब कुछ मैंने डिटेल वाइज समझाया उसके अंदर। बाकी अभी जो हम बात करने जा रहे हैं, जो चार्ट के अंदर मूवमेंट आ रहा है उससे भी, और बाकी इसके जो क्वार्टर क्वार्टर रिजल्ट आएगा उस मूवमेंट के लिए बात करने जा रहे हैं। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो देखिए जेपी पावर का मैंने गूगल पर ओपन कर लिया। आज देखते हैं इसका ट्रेडिंग सेशन चल क्या रहा है। आज एक परसेंट की तेजी के साथ ट्रेड कर रहा है। आज ये देखिए ओपन होता है चार रुपये अस्सी पैसे पे, हाई मारता चार रुपये नब्बे पैसे का, लो मारता चार रुपये पचहत्तर पैसे का। इसका फिफ्टी टू हाई है छः रुपये पचासी पैसे का, फिफ्टी टू लो है दो रुपये दो बीस पैसे का। तो ये ओवरव्यू है, यानी जिस दिन ये पाँच, यानी कल के दिन अगर पाँच रुपये का लेवल तोड़ता है तो इसमें अच्छी डेफिनेटली अप ट्रेंडिंग देखने को मिलेगी। और रिजल्ट से पहले मुझे लगता है कि साढ़े पाँच तक के लेवल पर ट्रेड करता दिखेगा आपको। बाकी अभी मोटा मोटा और समझते हैं बाकी इसके बारे में, जेपी पावर के बारे में। और काफ़ी लोग इसमें काफ़ी हैवी बाइंग के साथ, काफ़ी अच्छे लेवल के साथ इसमें बाइंग करके बैठे हुए हैं और अच्छे प्रॉफिट जनरेट कर रहे हैं। अभी समझाता हूँ, इसने पाँच दिन में हमें कितने रिटर्न दिए। इसने पाँच परसेंट रिटर्न दे चुका है पाँच दिन के अंदर। एक महीने के अंदर इसने माइनस दस परसेंट रिटर्न दिए। सिक्स मंथ के अंदर ने फोर्टी सिक्स परसेंट रिटर्न दे चुका है और अभी तक के इसने फोर्टी सिक्स परसेंट रिटर्न दिया अभी तक इसने। अब देखिए इसका छः नवंबर को इसकी अपडेट आई थी कि ये अपने क्वार्टर क्वार्टर रिजल्ट अनाउंस करेंगे सैटरडे वाले दिन, जिस दिन मार्केट ऑफ रहेगा। बाकी मंडे के अंदर इसके अंदर मूवमेंट देखने को मिलेगा डेफिनेटली, ठीक है। तो ये इसकी एक न्यूज़ है। और बाकी देखें nse के साइड पास देखते हैं इसके अंदर कितना बिजनेस हुआ अभी तक के लिए, वो समझ लेते हैं इसके अंदर। तो ये देखिए मैंने इसका nse पे ओपन कर लिया है। देखिए nse पे अभी तक इसमें बारह बजे तक इसमें पचपन परसेंट डिलीवरी उठा दी गई है। बारह बजे तक इसमें पचपन परसेंट डिलीवरी उठाने का मतलब है काफ़ी लोगों को अभी भी लगता है कि इसमें अच्छी पोटेंशियल है, शेयर अप मूव की तरफ जाएगा और डेफिनेटली जाएगा। वन डे आपका मल्टी बैगर बनेगा। कहते हैं ना सक्सेस रातों रात आती है, वो रात काफ़ी दिनों काफ़ी रातों बाद आती है। तो ऐसी हर शेयर के अंदर मल्टी बैगर हर शेयर बनता है, मगर वो समय और उसकी मूवमेंट, उसकी बिजनेस आउटपुट और इनपुट के बाद ही उसमें मल्टी बैगर बनेगा नहीं बनेगा देखने को मिलता है। बाकी कंपनी का क्वार्टर क्वार्टर रिजल्ट आ रहे हैं वो अच्छे आ रहे हैं, तो मूवमेंट है कंपनी के अंदर, पोटेंशियल है, मल्टी बैगर डेफिनेटली बनेगा। जिस लेवल पे पहले ट्रेड करता था सौ रुपये से ऊपर, उस लेवल पर फिर से आने की तैयारी पे। और पावर सेक्टर की डिमांड आप देख सक, देख सकते हैं किस तरह से डिमांड बढ़ी है, क्योंकि ट्वेंटी फोर सर्विस बिजली इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, भारत के हर गांव-गांव तक बिजली पहुंचाना है, तो हर कंपनी का छोटा-छोटा रेवेन्यू, छोटा-छोटा प्रॉफिट, हर चीज़ की कंपनी रेवेन्यू सेल जरूर मिलेगी। तो जेपी पावर बहुत बड़ा वेंचर है, जेपी ग्रुप एसोसिएशन सेक्टर का शेयर है, तो डेफिनेटली जेपी एसोसिएशन के अच्छे रिटर्न आए, अच्छे दिन वापस आने वाले थोड़े दिनों बाद, तो डेफिनेटली शेयर में भी हमें अच्छे रिटर्न देखने को मिलेंगे। अब समझते हैं इसके अंदर और क्या मूवमेंट है। तो ये देखिए इसके अंदर और मूवमेंट है। इसके अंदर हमें ये देखिए 95% एनालाइजर बोले इसमें बाय करने वाले 5% इसमें होल्ड कर बोलना सेल करने के लिए, क्योंकि हर किसी को लगता है इसका क्वार्टर क्वार्टर रिजल्ट आएगा काफ़ी अच्छा आना, क्योंकि हाफ ईयर का रिजल्ट भी कहलाएगा साथ के साथ। तो डेफिनेटली इसमें अच्छे रिटर्न देखने को मिलेंगे, क्योंकि मुझे भी अनुमान है कि इसके अच्छे रिजल्ट आएंगे। रिजल्ट से पहले मैं कॉल दे रहा हूँ आपको, और उससे पहले मैंने आपको होल्डिंग की कॉल भी दे रखी है, जिसमें मैंने पंद्रह पंद्रह रुपये तक के लेवल दिए हैं, वो डेफिनेटली हिट होंगे। क्योंकि ट्राइडेंट के अंदर भी मैं जिस तरह से बुलिश था, काफ़ी लोगों ने मुझे बोला था नहीं हो सकता, बट ट्राइडेंट मैंने पैंतालीस पचास रुपये तक के लेवल दिए, तो डेफिनेटली ट्रेंड होंगे। क्योंकि जब ट्राइडेंट तेरह रुपये ट्रेड करता जब मैंने उसके अंदर वो कॉल दी थी। देखिए मैं दिखाता हूँ, ये अपना अपना पेज है Trade With Ronik वाला। इसमें देखिए ये तीन वीक्स पहले मैंने कॉल दी थी। इसमें देखिए पहला टारगेट सात रुपये, दूसरा टारगेट दस रुपये, तीसरा टारगेट पंद्रह रुपये। देख सकते हैं आप, तीन वीक मैंने कॉल दिया था तीन वीक पहले, तो ये कॉल मैंने दिया था उस कॉल के अंदर जो मैंने पूरा डिटेल वाइज एनालाइज करके बताया। अब समझते हैं इसके अंदर मोटा मोटा इसका चार्ट पर चल क्या रहा है, ठीक है, जिसके लिए मैंने कॉल सोचा आपको अपडेट देना, क्योंकि देखो मैं इनमें आपको बाय करने की कॉल नहीं दे रहा ना सेल करने की कॉल दे रहा, आपके पास है तो होल्ड रखिए, बट मुझे लगता है कि इस रिजल्ट से पहले साढ़े पाँच तक के लेवल दिखाएगा डेफिनेटली, जिस तरह से इसके अंदर मूवमेंट बन रहा है अब, ठीक है। बाकी अब चार्ट पे देखते हैं चार्ट पे चल क्या रहा है। तो ये देखिए मैंने डेली चार्ट ओपन करा, डेली चार्ट पे देखिए ये जो एवरेज मूव है सेवन डेज़ की, ये देखिए किस तरह से स्लाइटली अप ट्रेंडिंग की तरफ चलने को तैयार है। देखेंगे आप ये किस तरह से अप ट्रेंडिंग की तरफ है। और यहाँ पे एक मूवमेंट और बना है, ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन डेज़ की एवरेज मूव ने क्रॉस करा था हंड्रेड डेज़ के एवरेज मूव को, ठीक है। इसका और डब्ल्यू वी डब्ल्यू ए पी ने भी अप ट्रेंडिंग की तरफ है। ये जो कैंडल बन रही है आज, इन्वर्टेड हैमर कैंडल जो बन रही है आज के दिन में, तो इस कैंडल का मतलब इसमें तेज़ी के संकेत है। और बाकी आपको अपने हिसाब से इसमें इन्वेस्ट करना, आपके अपने हिसाब से इसमें प्रॉफिट बुक करना। बस मैं आपको शेयर का एनालाइज करके बता रहा हूँ, शेयर की चार्ट के अकॉर्डिंग क्या ट्रेडिंग होगी, चार्ट के अकॉर्डिंग कितना अप ट्रेंडिंग की तरफ हो जाएगा। ये पाँच रुपये का लेवल कल तोड़ता है, आज तोड़ता है, परसों तोड़ता है, तो डेफिनेटली इसमें पाँच रुपये के बाद इसमें अच्छी तेज़ी देखने को मिलेगी आपको, क्योंकि मुझे इसमें साढ़े पाँच तक के लेवल दिख रहे हैं इस वीक के अंदर। ये देखिए इसका R S I up trending की तरफ स्लॉट कर रहा है। इसका एम एस सी डी पे जैसे ही ब्रेकआउट आएगा, क्योंकि ब्रेकआउट के बिल्कुल नज़दीक है, देखिए ना जो गैप फिल करके एवरेज मूव सेवन डेज़ के average move average move M S C D पे भी अप ट्रेंडिंग की तरफ है, ए डी एस डाउनफॉल की तरफ है, तो ये इंडिकेशन दिखाते हैं हमारे को। अब इसमें गिरावट होने थी, गिरावट हो चुकी है, अब इसमें अप ट्रेंडिंग है, क्योंकि रिजल्ट का इंपैक्ट डेफिनेटली देखने को मिलेगा इसके अंदर। अब समझते हैं इसके अंदर और क्या है।
वीकली चार्ट थोड़ा सा ओपन करते हैं। ये देखिए इसका वीकली चार्ट आ रहा है इसका। अब ये वीकली चार्ट मैं थोड़ा सा आपको क्लोज करके दिखाता हूँ। ये देखिए वीकली चार्ट पे क्या हुआ, एकदम से खिचड़ी टाइप की बन चुकी है। यहाँ देखिए ये एवरेज मूव है, A D X V W A P V up trending तरफ क्रॉस मूव करने को तैयार बैठा है। एवरेज मूव 21 डेज ऑफ 7 डेज, यानी कि ये देखिए यहाँ पे ये ये सारा एक साथ इकट्ठे होगा, यहाँ पे ब्रेकआउट की तैयारी है। वीकली चार्ट पर ब्रेकआउट आएगा तो डेफिनेटली इसमें अप ट्रेंडिंग आएंगे। जैसे इसमें वीकली चार्ट मैंने बताया ना 5 बजे के ऊपर अच्छे लेवल देखने को, क्योंकि वीकली चार्ट पर जो ब्रेकआउट बन रहा है इसके अंदर ये देख सकते हैं आप, सब के सब एक ही जगह इकट्ठे हो चुके हैं। अब इसमें ब्रेकआउट की तैयारी हो गई, पूरा ब्रेकआउट बनने को तैयार बैठा है। अगर ये आज पाँच चार पे नब्बे पैसे पे क्लोज करता है तो डेफिनेटली कल के दिन में आपको उससे अच्छी ट्रेडिंग देखने को मिलेगी इसके अंदर, क्योंकि जेपीएस इस शेयर के अंदर जो पोटेंशियल है, जो रिजल्ट का इंपैक्ट देखने को मिला वो डेफिनेटली देखने को मिलेगा। अब देखिए एक ब्रेकआउट तो यहाँ पे दे रहा है, ठीक है, वीकली चार्ट पर। दूसरा ब्रेकआउट देखिए यहाँ आया था, ये देखिए 200 दिन की एवरेज मूव को 100 डेज की एवरेज मूव ने क्रॉस करा था। उस क्रॉस के बाद से देखिए अप ट्रेंडिंग लास्ट वीक इसने क्रॉस करा था, ठीक है, उसके बाद से अप ट्रेंडिंग की तरफ है शेयर। तो डेफिनेटली देखिए ना इसका R S I M S C D दोनों में अप ट्रेंडिंग दिख रहा है, तो डेफिनेटली इसमें अब आप उनके पास है तो अपन होल्ड करके बैठिए, इसमें जल्दबाजी मत करेंगे सेल करने की, क्योंकि क्वार्टर क्वार्टर रिजल्ट 13 तारीख को आएगा, सैटरडे को, मंडे को इसमें अच्छे रिटर्न देखने को मिलेंगे। और रिजल्ट आने के बाद मैं इसमें एक और वीडियो बनाऊंगा, पूरा एनालाइज करके बताऊंगा रिजल्ट के बारे में। तो डेफिनेटली आप बस पेशेंस से होल्ड करिए, अगर फ्रेश बाइंग करनी है अपने रिस्क पे लीजिए। बाकी मुझे लगता है कि इसमें 5.5 तक के लेवल आएंगे रिजल्ट से पहले पहले, तो डेफिनेटली इसमें और भी अप ट्रेंडिंग देखने को मिलेगी। रिजल्ट के बाद मुझे लगता है इसका अच्छा रिजल्ट आया तो डेफिनेटली इसमें आप दस दस रुपये तक के लेवल देख सकते हैं इस मंथ के अंदर। तो I hope ये वीडियो आपकी यूजफुल है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.